आज हम बात करेंगे Switch on Blacklist from Call Settings के बारे में तो यहाँ पर दिखा रहा है Switch on Blacklist from Call Settings यह क्या है और क्यों आता है मैं आपको समझाता हूँ तो अभी मैं Moto A10G Mobile में इत नंबर को Blacklist में एड करने की कोशिश करता हूँ मैं Context में जाता हूँ और यहाँ से इस नंबर को मुझे Blacklist में एड करना है तो उसके लिए Options में जाना है और यहाँ पर आपको नीचे आना है और Add to Blacklist स्लेक कर लेना है Switch on Blacklist from Call Settings तो हमें Blacklist on करना है पहले तो मैं इसे Close कर देता हूँ तो क्या है इसका Solution में आपको बताता हूँ सबसे पहले आपको मीनू में जाना है और फिर यहाँ पर आपको नीचे आना है Settings में आपको जाना पड़ेंगा उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और Call Settings ओपन करना है फिर यहाँ पर आपको Advanced Settings में जाना पड़ेंगा तो Advanced Settings में ओपन करता हूँ और यहाँ पर Blacklist ओपन करना है उसके बाद आपको दिखा रहा होंगा Reject Call यह अभी Off है इसलिए जो है आप नमबर को Blacklist में Add नहीं कर पा रहे है तो आपको इसे On करना है पहले तो यह बटन दबाना है और यहाँ से On Select करना है और OK कर देना है तो Reject Call On हो गया अब मैं Back आजाता हूँ अब मैं दुबारा से Context ओपन करता हूँ और यहाँ से एक नमबर को Add करता हूँ Blacklist में जैसे इस नमबर को Options में जाना है और यहाँ पर नीचे आना है आपको Add to Blacklist Slack कर देना है तो अब जो है नमबर Blacklist में Add हो रहा है आपसे पूछ रहा है Add to Blacklist Yes or No तो आपको Yes कर देना है नमबर Blacklist में Add हो गया है और अब वो प्रॉब्लम नहीं आ रही है प्रॉब्लम शेहा है खिच्दाना है प्रॉब्लम यापको